सफलता पाने के लिए जितना ज़रूरी मेहनत करना है, उतना ही ज़रूरी है खुद को मोटिवेट रखना। कई बार हम किसी काम में सफल होने के लिए मेहनत तो करते हैं, लेकिन मोटिवेशन की कमी के कारण उस काम को आधे अधूरे में ही छोड़ देते हैं। आज की इस पोस्ट के ज़रिए मैं आपको कुछ ऐसी motivational speech for success in life के बारे में बताऊँगा जो आपको सफलता की ओर हमेशा ही मोटिवेट और इंस्पायर करेगी। ये आपके बहुत काम आएगी और जीवन में आपको आगे बढ़ाएँगी। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं। बावजूद भी कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो बार बार होने वाली गलतियों की वजह से हार मान लेते हैं। उन्हें ये डर रहता है कि जिस काम में वो बार बार फेल हो रहे हैं वो काम करना उनके बस से बाहर है। लेकिन जो लोग अपनी गलतियों से सीखना जानते हैं वो कभी हार नहीं मानते, बेशक वो काम अपने काम करने के तरीके को ही बदल देते हैं। हमें ये बात हमेशा याद रखना चाहिए कि किसी भी नए काम की शुरुआत इतनी आसान नहीं होती जितना हम समझते हैं। वक्त के साथ साथ हम सब कुछ सीख जाते हैं। हमें खुद पर इतना भरोसा होना चाहिए कि हम जो काम कर रहे हैं उसमें हमें सफलता ज़रूर मिलेगी। अगर हम कुछ नया सोच सकते हैं तो हम उसे कर भी सकते हैं, लेकिन उसके लिए हमें अपने आप पर पूरा भरोसा होना चाहिए। शुरुआत में ही हर कोई सक्सेसफुल नहीं हो पाता। जो लोग अपने फेलियर से कुछ सीखते हैं वो लोग लाइफ में बहुत आगे निकल जाते हैं और जो लोग अपने फेलियर की वजह से पीछे हट जाते हैं वो लोग हमेशा एक्सक्यूजेस ही देते रहते हैं। हम अक्सर अपनी नाकामयाबी का मुख्य कारण दूसरों को मानते हैं। अपनी लाइफ में पीछे मुड़कर देखिए कि आपको क्या क्या नहीं मिला। उनके कारणों को जानिए। आप अगर किसी दूसरे के ब्लम में उलझे रहेंगे तो ठीक से ये देख नहीं पाएँगे कि आपने क्या क्या गलतियाँ करी। अगर पास्ट में आपने किसी और को अपनी जिम्मेदारियाँ उठाने दी तो उसकी भी कुछ ना कुछ वजह रही होगी। और जब ये बात आपकी समझ में आ जाए तो उसी वक्त से अपनी जिम्मेदारियों का बोझ खुद से उठाना शुरू कर दें। इस बात की कोई गारंटी नहीं दे सकता है कि आपको सफलता 100% मिलेगी, लेकिन दूसरों को जिम्मेदार ना मानने से आप कम से कम साफ़ तौर पर यह देख पाएँगे कि आप कहाँ गलती कर रहे हैं। दूसरे के भरोसे सफलता नहीं मिलती। चेंज वीकन, इस बुक में अमेरिका के भूतपूर्व राष्ट्रपति बराक ओबामा लिखते हैं, अगर हम इस इंतज़ार में रहेंगे कि हमारी ज़िंदगी में हमारे लिए फैसले दूसरे लेंगे और उनकी वजह से हम आगे बढ़ पाएँगे तो आप अपनी इस सोच को बदल लीजिए। निर्णय दूसरों के हो सकते हैं पर मंजूरी आपकी होनी चाहिए। आप जो कर रहे हैं, उसकी ज़िम्मेदारी अगर आप खुद नहीं लेंगे तो परिणाम कभी भी आपके मन मुताबिक नहीं होगा और आप हमेशा असंतुष्ट रहेंगे। आप जो ज़िंदगी जी रहे हैं, जैसे जी रहे हैं, वह आपकी बनाई हुई है। इसे बुरा या बेहतर बनाना शत प्रतिशत आपके हाथ में है। दूसरों को जिम्मेदार ठहरा कर आप खुद अपनी ही बाजी हार जाते हैं।
इसके बाद आपके पास भी करने के लिए कुछ नहीं रह जाता, यहाँ तक कि खुश रहना भी नहीं। यदि आप मिर्च का पौधा लगाते हो तो वह आपको कुछ ही दिन या महीनों में मिर्च देना शुरू कर देगा, लेकिन इस पौधे में इतनी ताकत नहीं होती है कि लंबे समय तक जीवित रह सके। लेकिन यदि आप एक आम का पौधा लगाते हैं तो आपको कुछ साल इंतजार करना होगा और उसके बाद वह पेड़ आपको फल देना शुरू कर देगा और आपका ये पेड़ कई सालों तक फल देता रहेगा। सफलता भी कुछ इसी तरह ही होती है। यदि आपको दूसरों की अपेक्षा देर से सफलता मिलती है तो उदास मत होना, मेहनत जारी रखना। जिस दिन आपको सफलता मिलेगी उस दिन इतना ज्यादा और इतने लंबे समय के लिए मिलेगी कि आपकी आगे आने वाली पीढ़ी के लिए भी कम नहीं पड़ेगा और दुनिया आपकी मेहनत को याद रखेगी। अक्सर जो चीज़ जल्दी मिल जाती है वो उतनी ही जल्दी चली भी जाती है, इसलिए थोड़ा धैर्य रखें और मेहनत करते रहें। आपका बहुमूल्य समय देने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे इस YouTube channel Rich Vaanee को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और अपने परिवार मित्रों के साथ जरूर शेयर करिए। भविष्य में आप और किस टॉपिक पर वीडियो देखना सुनना चाहते हैं उसके लिए कमेंट करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.